नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हिंदुस्तान संपादकीय लिखेंगे। रेडी। गंभीर आर्थिक संकट में फंसे पाकिस्तान को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ से मिला एक और झटका इस बात का साफ संकेत है कि वित्तीय अनुशासन को लेकर वह अब भी गंभीर नहीं है और हमेशा की तरह उदारता व रहम के नाम पर ही आईएमएफ और मालदार मित्र देशों से आर्थिक मदद चाहता है। इसी मंशा से उसने आईएमएफ से गुहार लगाई थी कि वह अपनी ऋण समीक्षा समिति की टीम इस्लामाबाद भेजे ताकि इस वैश्विक वित्तीय संस्था से कर्ज लेने की राह आसान हो जाए। लेकिन आईएमएफ ने दो टूक कहा है कि पहले वह हाल में किए गए अपने वादे पूरे करे, उसके बाद ही कोई रिव्यू टीम भेजी जाएगी। निस्संदेह आईएमएफ के सख्त रुख की वाजिब वजहें हैं और पाकिस्तानी हुक्मरानों को अब समझ जाना चाहिए कि वे इसे खाला जी का घर समझने की भूल ना करें। यह सभी जानते हैं कि पाकिस्तान की मौजूदा दुर्दशा के लिए राजनीतिक नेतृत्व के साथ साथ उसका सैन्य नेतृत्व भी बराबर का दोषी रहा है। उनकी साझी अदूरदर्शिता ने आहिस्ता आहिस्ता एक संभावनाशील भूभाग को आक्रामकता और दहशतगर्दी की भट्टी में झोंक दिया है, मगर बार बार ठोकरें खाने के बाद भी पाकिस्तानी रहनुमा भारत ग्रंथि के शिकार बने रहे और अपने घरों को संभालने पर उनका कम से कम ध्यान रहा।
पश्चिम में इफरात में मिली आर्थिक मदद ने सत्ता प्रतिष्ठानों में भारी भ्रष्टाचार को तो जन्म दिया ही, अपने पैरों पर खड़े होने की सलाहियत भी उनसे छीनी। आज जब भारत अपने मजबूत गणतंत्र के शानदार सफर का जश्न मना रहा है, तब इसके साथ ही दुनिया के नक्शे पर एक आजाद मुल्क की हैसियत से उभरा पाकिस्तान तमाम देशों के आगे हाथ पसारे घूम रहा है। विडंबना यह है कि वह भारत से तो नहीं ही सीख सका। पिछले पांच दशकों में बांग्लादेश ने अपनी आर्थिक तरक्की की बदौलत दुनिया में जो प्रतिष्ठा अर्जित की है, उस पर भी गौर न कर सका। बहरहाल आईएमएफ ने नवंबर में ही पाकिस्तान सरकार को साफ साफ कहा था कि वह अपने खर्च कम करे, ऊर्जा सब्सिडी घटाए और वित्तीय अनुशासन के दूसरे तमाम कदम उठाए। शहबाज शरीफ हुकूमत की दिक्कत यह है कि बढ़ती महंगाई ने पहले ही लोगों का जीना मुहाल कर रखा है और ऐसे में राष्ट्रीय मितव्ययिता समिति एनएसी के प्रस्ताव पर यदि वह सरकारी मुलाजिमों की तनख्वाह में 10 फीसदी की कटौती करती है या बिजली की दरें बढ़ाती है तो लोग भड़क सकते हैं। सामने आम चुनाव हैं। पाकिस्तान के समक्ष भुगतान संतुलन का संकट काफी समय से बना हुआ है। अगले दो दशक तक उसे हर साल 20 अरब डॉलर का कर्ज चुकाना है। जाहिर है आईएमएफ से कर्ज के बिना उसके लिए यह चुकाना काफी मुश्किल होगा। याद कीजिए, श्रीलंका का संकट भी भुगतान संतुलन के बिगड़ने से ही शुरू हुआ था। कुल मिलाकर पाकिस्तान आर्थिक भंवर में बुरी तरह घिर चुका है और वह किसी फौरी टोटके से इससे उबर नहीं सकता। चीन, यूएई और सऊदी अरब जैसे देशों की ओर टकटकी लगाने की आदत उसे छोड़नी पड़ेगी। पाकिस्तानी नागरिकों की हालत बहुत खराब है, इसलिए कामना यही की जा सकती है कि पाकिस्तानी आवाम अपने नागरिक व सैन्य नेतृत्व पर दबाव बनाए कि दहशतगर्दी को कूटनीतिक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने के बजाय वे पड़ोसियों से रिश्ते सुधार देश की समृद्धि के दरवाजे टटोलें। एक मिस्टेक ये हुई थी कि जहां पर ये बोला गया है अगले दो दशकों, तो वहां दशक नहीं है, वहां वर्ष है। इसको आप पहचान सकते हैं, आपने लिखा होगा दो अरब डॉलर, उस वाली लाइन में है, दो नहीं बीस अरब डॉलर, सॉरी, तो तकरीबन पाँच वर्ड पहले लिखा है आपने। तो वर्ष को दशक या तो फिर आप दशक ही पढ़ के उसको अपना काउंटर चेक कीजिएगा, ठीक। कोई सुझाव है तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना है आपको, और हाँ चैनल पे यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। दैट्स ऑल. बाकी आज के दिन की बाकी वीडियोस फटाफट आती रहेंगी। Thank you.